स्वागत है आपका माई जोतिष में जोतिष शास्त्र नाम सुनते ही सबसे पहले हमारे जहन में लोगों के भविश्रवाणी से जुड़े सवाल आने लगते हैं यह एक ऐसा शास्त्र है जिसे से हम किसी का भी भविश्रवाणी व्यक्ति के सौभाव, पसंद, नापसंद, नेचर और उस व्यक्ति के गों या दोश्रों के बारे में असानी से पता लगाते हैं जोतिष से जुड़े सभी अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को अभी सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें आज हम बताने जा रहे हैं उन चार राशियों के बारे में जिन राशी के लोगों की पार्शनालीटी एकदम अकरसित होती है जिनको एक बार देख लेने से उनसे बाते करने का मन करता है जिनकी और कोई भी बेक्ति खीचा चला आता है आईए जानते हैं कि आपकी राशी इन अकरसित करने वाले बेक्तियों में है या नहीं तो सबसे पहली राशी आती है मित्धुन राशी अपने कई बार ऐसे लोगों को देखा होगा जो कहीं भी जाते हैं तो अक्सर नएने दोस्त बना ही लेते हैं ऐसे लोग अपनी बातों से लोगों का मन लुभा लेते हैं जिससे लोग असानी से इनकी ओर अकरसित हो जाते हैं और साथ ही साथ बात करने पर खुद मजबूर भी हो जाते हैं यह लोग जहां भी जाते हैं, वहां अपनी नई पहचान बना ही लेते हैं. इस राशी के लोग soft nature वाले होते हैं और romantic ही होते हैं. इसे से इनके love relations भी कई बन जाते हैं. अगली राशी है, सिंह राशी. सिंह राशी के लोग अपने बोलने के अंदाज से अकसर लोगों के बीच प्रसीद हो जाते हैं. इनकी attractive personality का हर कोई असानी से दिवाना हुआ रहता है. इस राशी से जुए लोगों की personality एकदम प्रभावशाली होती हैं. जिसे से लोग इनकी ब बातों को मानने लग जाते हैं, अगली राशी है तुला राशी. इस राशी के लोग अपनी बातों से लोगों की जिंदगी पर गहरा प्रभाव डालते हैं. इन राशी के लोगों की बोली हमेशा attractive होती है. ये लोग अपनी किसी भी बातों को सामने वाले व्यक्तियों के सम बहुत ही असानी से रख देते हैं, जिसे से सामने वाले लोग इनसे इंप्रेश हो जाते हैं, या लोग अपनी जिंदगी में रिष्टों को बहुत एहमियत देते हैं, और सभी रिष्टों से बहुत प्यार करते हैं, मक्का रासी, मक्का रासी के लोग ऐसे लोग होते हैं, ज जो सब को प्रभावित करता है लोग अक्सर उनकी तरफ हीचे चले आते हैं और इनकी बातों को मान लेने पर मजबूर हो जाते हैं आशा करते हैं आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब सब्सक्राइब करना ना बुले